मतुरा से तीसरी वार किस्मत आजमा रही है ममानली इस वार चुनाओं में जीत दर्जी करने के लिए क्या रणनीती बना रही है विपक्ष को मात देने के लिए कौन सा चक्र व्यू तियार कर रही है इसको लेकर हैममाली से बात की है, हमारे सहयोगी विपिन सारस्वत ने उसको मेंटेंड करते हुए, मॉडरन टाइप का डेवलेपमेंट भी साथ में होना चाहिए एक मिनी एरपोर्ट के लिए भी आपने र्यास किया है हम ब्रेज में जी मिनी एरपोर्ट के लिए यहां पर जो सुब सब्सक्राइमें चाहिए एर्स्ट्रिप हो जाए ऐसा मेरा मन में एक इच्छा थी कि आयोद्या में भी एरपोर्ट हो गया तो हमारे मतरा में क्यों नहीं तो एक आप आप एस्ट्रिप होगा ना तो स्मॉल चोटा प्लैन भी प्लैन से बासकता है एक आवाज हुदी है अईुद्धय काशु ही हमारी है और अपकी बार मतरा की बार है इसको लेकर कि कैहने लिए वह नारे तो हमारे योगी जी ने काफी बार कहा है तो उनके कहने के मुताबे कि हम भी चाहते हैं ऐसे हो लेकिन अभी बात जो है कोट में है तो कोट का जैसा पैसला होगा उसके रिसाब सब्सक्राइब होगा अगरी सवाल आप ब्रजवासियों के बीज आ रही है तो कैसा पैयार मला है और अउसी बार क्या लग रहा पिसली बार आप तरी 3,000,000 वोटों से जीती थी तो अउसके बार पुछ है उससे ज्यादा मिलने की आशा है तो हमारे जितने भी कार्य करता हमारे महिलाएं जो यहां दिसने प्रत्वांने तौ उसके मताबर्क ज्यादा मिलने की आशा है चुना आपकर समय आता है यमना पूजन जैसे कंग्रेस ने किया वस पार प्रत्यासी ने किया आपने भी किया तार नमामि गंगे योजना भी चली थी यमना को साफ करने के लिए तो कहींना कहीं अभी क जा का परोजेक्स लाए हैं जो नाला विल्णा उसको काम किया हो अधुद से बड़ा बाकी है जिसके इलावा जो डेली से जो नाला का पानी आता है यम्ना में उसको स्टॉप करना बहुत ज़्रूरी है तब ही हमें यहां मत्रा में शुद्ध पानी मिलेगी जैसा कि संसर जो नाले गिर रहे हैं उनको क्लोच कर दिया गया है चार-पांस नाले बच्छें जो जम्ना में गिर रहे हैं उनको जल्द क्लोच किया जाएगा और जनता का भरपूर मुझे प्यार मिल रहा है और उनके असरवाद से पिछल की बार में तीन लाक से जीती थी और अब की बार बड़ी बड़त मिलेगी